हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Hyperconjugation के बारे में। बड़ा ही इंपॉर्टेंट इफेक्ट होता है ये Hyperconjugation, और हम इसको बोलते हैं Baker-Nathan Effect भी बोलते हैं, Anchimeric Effect और No Bond Resonance. इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद जितने भी आपके डाउट्स हैं रिगार्डिंग Hyperconjugation वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं Hyperconjugation. Hyperconjugation को डिस्कस करने से पहले हम देखते हैं, हमें पता होना चाहिए what are alpha hydrogens. Alpha hydrogens के बारे में, अल्फा हाइड्रोजन्स क्या होते हैं? अल्फा हाइड्रोजन्स वो हाइड्रोजन्स हैं जो अल्फा कार्बन एटम से अटैच होते हैं। अब आप कहोगे कि सर एक नई टर्म आ गई, पहले आपने बोला अल्फा हाइड्रोजन, अब अल्फा कार्बन। तो अल्फा कार्बन क्या होता है? Carbon atom which is adjacent to functional group, adjacent to functional group. Functional group के साथ वाला जो भी कार्बन एटम होगा, जो कार्बन एटम जुड़ा होगा फंक्शनल ग्रुप के साथ, उसको, उसके साथ वाला बिल्कुल, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे? Alpha carbon atom. जैसे एग्जांपल है, अगर कोई हम एक कार्बोक्सिलिक एसिड ले लें इस तरह से, ठीक है, तो ये हमारा देखिए, ये हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है, तो इसके साथ वाला जो ये कार्बन है इसको हम क्या बोलेंगे? अल्फा कार्बन एटम, ठीक है। इसके बाद बीटा होता है, फिर गामा, फिर डेल्टा, इस तरह से चलता है। बट हम इंटरेस्टेड हैं किसमें? इस कार्बन में, जो है हमारा अल्फा पोजीशन पे, अल्फा कार्बन एटम। तो इसके साथ जितने भी हाइड्रोजन जुड़े होंगे अल्फा कार्बन से, उनको हम बोलेंगे अल्फा हाइड्रोजन्स, ठीक है। कैसे देखो, इस एसिड को अगर हम एक्सपेंड करके इस तरह से लिख सकते हैं, C H two C H two C double bond O O H, ठीक है। ये हमारा एसिडिक ग्रुप है, फंक्शनल ग्रुप है, ये हमारा हो गया अल्फा कार्बन। तो इसके ऊपर कितने हाइड्रोजन्स हैं यहाँ पे? दो, तो that means two alpha hydrogens, दो अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है। इसी तरह से और एग्जांपल देखते हैं अल्फा हाइड्रोजन के बारे में। अगर हमारे पास ये कोई मॉलिक्यूल है इस तरह से, कोई एल्कीन दी हुई है इस तरह से, ठीक है, तो इसमें क्या होगा देखो, फंक्शनल ग्रुप हमारा कौन सा हो गया? ये वाला एल्कीन हमारा क्या हो गया? फंक्शनल ग्रुप। तो इसके साथ वाला ये भी अल्फा कार्बन और ये भी अल्फा कार्बन, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं C H three C H three. तो दो कार्बन हो गए इसमें अल्फा, और अल्फा हाइड्रोजन्स कितने हो गए? Three plus three, that is six alpha hydrogens. इसके अंदर कितने हैं? Six alpha hydrogen. एक और एग्जांपल लेते हैं ताकि हमारे क्लियर हो जाएगा कि अल्फा हाइड्रोजन्स हमने कैसे निकालने हैं, ठीक है, क्योंकि इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है Hyperconjugation में। तो अगर हमारे पास इस तरह से दिया हुआ है, डबल बॉन्ड दिया हुआ है, ये हमारा फंक्शनल ग्रुप है, तो अब हमने देखना इससे डायरेक्टली अटैच कितने कार्बन है, एक, दो, तीन और चार, ये चार कार्बन एटम है। और इन पे देखो यहाँ पे तीन हाइड्रोजन है, यहाँ पे भी तीन, यहाँ पे दो, यहाँ पे दो, तो टोटल कितने हो गए, three plus three plus two plus two, that means ten alpha hydrogens. तो इस जो हमारा जो ये मॉलिक्यूल है इसके अंदर कितने हैं, टेन अल्फा हाइड्रोजन्स हैं। ठीक है, इसी तरह से हम ले सकते हैं अगर हमारे पास कोई कार्बोकेटाइन दी हुई है, अगर सपोज ये कार्बोकेटाइन है, इसको भी हम फंक्शनल ग्रुप कंसीडर कर सकते हैं। तो इसके एडजेसेंट एक ये होगा अल्फा कार्बन और एक ये पोजीशन अल्फा पोजीशन। तो इस पे देखो तीन अल्फा हाइड्रोजन्स हैं, थ्री एच, और यहाँ पे हमारे पास हैं टू एच, तो ये टोटल कितने हो गए, फाइव अल्फा हाइड्रोजन्स। ठीक है, इसी तरह से अगर कोई फ्री रेडिकल गिवन हो हमारे पास ये वाला, ठीक है, तो हमने क्या देखना है इसमें कितने अल्फा हाइड्रोजन्स हैं। तो एक ये अल्फा कार्बन, ये अल्फा कार्बन और ये अल्फा कार्बन, यहाँ पे सी एच थ्री होगा इस तरह से, ये भी सी एच थ्री है और ये क्या है सी एच टू। तो टोटल इस पे अल्फा हाइड्रोजन्स कितने हो गए, three plus three plus two is equal to eight alpha hydrogens. ठीक है, तो अल्फा हाइड्रोजन्स की बात क्लियर होगी। अल्फा हाइड्रोजन्स क्या होते हैं, जो अल्फा कार्बन एटम पे अटैच होते हैं। ठीक है, और अल्फा कार्बन क्या है, carbon atom which is adjacent to functional group. तो ये हमारी बात होगी अल्फा हाइड्रोजन्स के बारे में। नेक्स्ट है उसके बाद हमारी conditions for hyperconjugation. Conditions क्या होंगी, ठीक है, Hyperconjugation तो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन उसके लिए हमें पता होना चाहिए कंडीशंस क्या हैं। फर्स्ट दो कंडीशंस हैं इसमें इंपॉर्टेंट। फर्स्ट है that alpha carbon should be, जो अल्फा कार्बन है हमारा क्या होना चाहिए, it should be S P three hybridised. उसकी जो हाइब्रिडाइजेशन है वो क्या होनी चाहिए, S P three. S P three का मतलब चार सिग्मा बॉन्ड बनाना चाहिए उसको, चार सिंगल बॉन्ड अगर वो बना रहा है तो उसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, एस पी थ्री। ठीक है, और सेकंड जो कंडीशन है वो क्या है, alpha carbon should have at least one alpha hydrogen. ये सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन, वैसे तो दोनों इंपॉर्टेंट है, लेकिन सेकंड वाली क्या है, जो अल्फा कार्बन है उसके पास कम से कम एक क्या होना चाहिए, अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, तभी वो क्या करेगा, जो Hyperconjugation है वो शो करेगा। ठीक है, तो जो Hyperconjugation है, अब हम Hyperconjugation की तरफ चलते हैं। Hyperconjugation में हम तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे। एक केस कार्बोकैटायंस के लिए, कार्बोकैटायंस, सेकंड फ्री रेडिकल्स, और फिर हम डिस्कस करेंगे लास्ट में एल्कीन्स के लिए।
ठीक है, जो Hyperconjugation है इंपॉर्टेंट इन तीनों में ही होती है। कार्बोकैटायंस जिन पे कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है, फ्री रेडिकल्स एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा कार्बन के ऊपर, फ्री रेडिकल होंगे, एल्कीन्स जिसमें सी डबल बॉन्ड सी आएगा। तो इन केसेस में हम डिस्कस करते हैं Hyperconjugation. फर्स्ट केस हम लेते हैं अपना केस वन। केस वन हम लेते हैं किसका, कार्बोकैटायंस का। ठीक है, कार्बोकैटायंस का। कार्बोकैटायंस में हम दो तरह की स्पीशीज लिखते हैं, सिंपल एक मिथाइल कार्बोकैटायन और दूसरी हम लेते हैं इथाइल कार्बोकैटायन। अब सबसे पहले देखना है Hyperconjugation कौन शो करेगा। देखो मिथाइल कार्बोकैटायन है जो, इसमें कोई भी अल्फा कार्बन नहीं है, नो अल्फा कार्बन एटम, और अल्फा कार्बन नहीं है तो अल्फा हाइड्रोजन भी नहीं होगा। That means ये शो नहीं करेगा क्या, Hyperconjugation को शो नहीं करेगा। अब हम बात करते हैं इस, इसकी इथाइल कार्बोकैटायन की। ये अगर हम इसको फंक्शन ग्रुप सपोज कर लें तो ये हमारा क्या हो गया, अल्फा कार्बन, और इस पे हाइड्रोजन्स भी हैं तीन, alpha hydrogen, three alpha hydrogens. That means ये क्या शो करेगा, it will show hyperconjugation. अब हम देखेंगे कि Hyperconjugation होता क्या है। ठीक है, हम साथ के साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इसी को लेंगे हम, इथाइल जो हमारा कार्बोकैटायन है इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। ठीक है, हम साथ ही डिस्कस कर लेंगे ऑर्बिटल अप्रोच भी। स्टार्ट करेंगे ऑर्बिटल अप्रोच से। ऑर्बिटल अप्रोच मतलब इसमें ओवरलैपिंग की बात करेंगे, किन किन ऑर्बिटल्स के बीच में ओवरलैपिंग हो रही है। तो इस तरह से लिख सकते हैं, इस तरह से लिख दिया। इसके अंदर ध्यान से देखो, जो ये कार्बन है अल्फा कार्बन, ये क्या है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है। ठीक है, चार सिग्मा बॉन्ड से जुड़ा हुआ है ये, चार सिग्मा बॉन्ड्स हैं, तो इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री। और जो ये कार्बन है कार्बोकैटायन वाला, इसकी हाइब्रिडाइजेशन है एस पी टू। तो इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं ऑर्बिटल स्ट्रक्चर की फॉर्म में। देखो ये कार्बन है तो ये S P three hybridise orbital होंगे इसके पास, और जो हाइड्रोजन के साथ ये बॉन्ड बना रहा है सिग्मा बॉन्ड, वो इस तरह से। हाइड्रोजन का कौन सा लगेगा यहाँ पे, अगर ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल और इसका एस पी थ्री। तो जो ये सिग्मा बॉन्ड बनेगा कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में, ये किस ओवरलैप से बनेगा, एस पी थ्री और एस ओवरलैप से। ठीक है, इसी तरह से ये वाला भी, इधर जो कार्बन और हाइड्रोजन है यहाँ पे होंगे दो इलेक्ट्रॉन, दो यहाँ पे और एक यहाँ पे। ठीक है, तो तीन हो जाएंगे, तीन बॉन्ड बना रहा है, तीन हाइड्रोजन है के साथ जुड़ा हुआ है। ठीक है, ये शेप थोड़ी सी मेरे से एक जैसी नहीं बनी, बट एक साथ जैसे होंगे। ठीक है, इनके जो शेप है वो एक जैसी। उसके बाद अब हम देखते हैं जो ये वाला कार्बन है इसके पास क्या है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है। तो इसके पास एक वेकेंट पी ऑर्बिटल होगा जिसके अंदर क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, वेकेंट पी ऑर्बिटल।
तो अब क्या होगा देखो, वेकेंट पी ऑर्बिटल है तो ये क्या करेगा यहाँ से, जो ये सिग्मा बॉन्ड है कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में, ठीक है, इससे क्या करेगा ये इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करेगा, तो इन दोनों के बीच में क्या हो जाएगी, इंट्रैक्शन हो जाएगी, ठीक है, इन दोनों के बीच में क्या होगी, इंट्रैक्शन, इंट्रैक्शन या फिर इसको बोल देंगे डीलोकलाइजेशन ऑफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, जहाँ पे सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स थे तो ये क्या होगी हमारी डीलोकलाइजेशन ऑफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, और यही क्या है हमारा, दिस इज Hyperconjugation, इसी को हम क्या बोलते हैं, Hyperconjugation. Hyperconjugation रेजोनेंस आप सबने सुना हुआ है, रेजोनेंस क्या होता है, डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स, लेकिन इसके अंदर क्या हो रहा है, delocalisation of sigma electrons, sigma electrons की डीलोकलाइजेशन हो रही है। और कंजुगेशन हम सबको पता है, जब हम कंजुगेशन जब रेजोनेंस में बात करते हैं तो अल्टरनेट पोजीशन भी हम क्या बोलते हैं, सिंगल और डबल बॉन्ड्स, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, जो हमारा सिग्मा ऑर्बिटल है वो बीच में क्या है, सिग्मा और वेकेंट पी के बीच में क्या है, एक कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है, इसलिए इसको क्या बोल दिया, कंजुगेशन, ठीक है। तो यहाँ पे ओवरलैप किसका हो रहा है, सिग्मा और वेकेंट पी ऑर्बिटल का, ठीक है। जो ओवरलैप हो रहा है इसके अंदर कार्बोकैटायन के अंदर, वो किसका हो रहा है, सिग्मा और वेकेंट पी ऑर्बिटल का हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारी क्या होगी, delocalisation of sigma electrons, hyperconjugation, ठीक है। ये ऑर्बिटल कंसेप्ट हो गया, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। अब हम सिंपली देखते हैं, अगर सिंपल हमने ऑर्बिटल की टर्म्स में नहीं देखना, बिल्कुल सिंपल हम देखते हैं कैसे इसको लिख सकते हैं। हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपनी जो इथाइल कार्बोकैटायन थी सी एच टू पॉजिटिव। तो अब होगा क्या, अगर हमारा ये बॉन्ड इधर आ जाए, ठीक है, कार्बन और कार्बन के बीच में, और एक बात याद रखनी है, जब भी हम Hyperconjugation स्ट्रक्चर्स लिखेंगे तो बीच में क्या आएगा हमारा, डबल हेडेड एरो, ठीक है। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के बीच में भी यही लिखते हैं, और जो हमारी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स जो हम लिखेंगे उसमें भी हम क्या लगाएंगे, this arrow, double headed arrow, ठीक है। ये मेरी पिछली वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो उसमें देख सकते हैं एरो नोटेशंस के बारे में। तो अब हमारा क्या हो जाएगा देखो, सी एच, यहाँ पे C double bond C, C H two H, और कार हाइड्रोजन से हमारे क्या चले गए, इलेक्ट्रॉन चले गए, तो इसके ऊपर क्या आ जाएगा यहाँ पे हमारा पॉजिटिव चार्ज, इस तरह से ये स्पीशीज बन गई, ठीक है। ये हमारी क्या होगी, देखो अब इसमें क्या है, इस स्ट्रक्चर में कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में कोई भी बॉन्ड नहीं है, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं No Bond रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ठीक है। नाम इसका पड़ा था No Bond Resonance, वो इसीलिए पड़ा था क्योंकि एक बॉन्ड नहीं है, कार्बन हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड चला गया, No Bond रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, या फिर इसको बोलते हैं हम हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर, ठीक है। कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में से जो हमारा बॉन्ड है वो खत्म हो गया, ठीक है। ये एक हाइड्रोजन के लिए लिखा है, इसी तरह से हम सेकंड के लिए लिख सकते हैं। सेकंड के लिए देखो क्या हो जाएगा, अगर ये वाला हाइड्रोजन चला जाए, याद रखना है एक बारी में एक ही जाएगा, ठीक है, एक बारी में एक ही जाएगा, ये नहीं कि सारे एक ही बारी में चले जाएंगे, ठीक है, एक बारी में एक ही हमारा बॉन्ड जाएगा। तो अब हमने ये वाला बॉन्ड हटा दिया तो क्या बनेगा, देखो यहाँ से इस तरह से आ जाएगा एच, यहाँ पे एच पॉजिटिव हो गया, ये इस तरह से डबल बॉन्ड यहाँ आ गया सी एच टू, ठीक है। और अगर हम थर्ड केस ले लें, थर्ड केस में क्या हो रहा है देखो, अगर हम इस तरह से लिखें, ये वाला हाइड्रोजन यहाँ आ गया, ठीक है, इसके इलेक्ट्रॉन्स आ गए इस बॉन्ड के, तो ये इस तरह से हम क्या लिख देंगे, ये स्ट्रक्चर लिख देंगे, ठीक है। तो ये क्या बन गई, these are hyper conjugative structures. और याद रखना है एक इंपॉर्टेंट चीज़, number of hyperconjugative structures is always equal to number of alpha hydrogens, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। एंट्रेंस में काफ़ी क्वेश्चन आते हैं कि कितनी इसकी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स होंगी, तो वो हमने देख के बता देना है। अगर हमें अल्फा हाइड्रोजन्स क्लियर होंगे, पता होंगे, तो हम बता पाएंगे कि इसकी कितनी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स होंगी या No Bond रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगी, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, number of hyperconjugative structures is always equal to number of alpha hydrogens. कई लोग बोलते हैं this is equal to N plus one, इसको भी काउंट करते हैं जो ये ओरिजिनल स्ट्रक्चर है, ठीक है। लेकिन इसमें देखो ऐसी कोई भी पोजीशन नहीं है जहाँ पे बॉन्ड ना हो, तो लेकिन हम क्या बोलते हैं, No Bond रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, तो इसलिए इसको हम इंक्लूड नहीं करते, तो हमारा एन प्लस वन गलत हो जाएगा, ठीक है। एन प्लस वन नहीं, हमेशा क्या होगा, एन के बराबर होगा, ठीक है। उसको एन लिखना है, एन का मतलब जितने अल्फा हाइड्रोजन्स उतनी ही क्या होंगी, number of hyperconjugative structures, ठीक है। तो ये हो गया। दूसरा एक चीज़ और बताना चाहूँगा स्टेबिलिटी के बारे में। स्टेबिलिटी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, देखो यहाँ पे क्या था हमारा, हमने कार्बोकैटायन का केस लिया है। Hyperconjugation की वजह से जो कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज था वो क्या हो गया, उसका डिस्पर्सल हो गया, डिस्पर्सल ऑफ पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, वो चला गया, उससे कम हो गया, डिस्पर्सल ऑफ पॉजिटिव चार्ज। तो इससे क्या हो जाएगा, हमारा स्टेबिलिटी भी बढ़ जाएगी, स्टेबिलिटी इंक्रीजेज, ठीक है, जो हमारी कार्बोकैटायन है उसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी। और याद रखना है जितनी ज़्यादा हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स उतनी ही ज़्यादा stability, that means stability is proportional to Number of hyper conjugative structures, और ये किसके बराबर होता है, that means it is equal to number of alpha hydrogens. तो जिसके अल्फा हाइड्रोजन्स ज़्यादा उसकी number of hyper conjugative structures भी ज़्यादा हो जाएंगी और स्टेबिलिटी भी क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, तो अब हम कुछ केस डिस्कस करते हैं जिसमें हम देखेंगे, कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे, उसमें number of hyper conjugative structures निकालने होंगे। ठीक है, जो पहला हम केस लेते हैं, अगर हमारे पास इस तरह से कोई भी कार्बोकैटायन है, एक मैं तीन एग्जाम्पल लिख रहा हूँ यहाँ पे, इसमें हम निकाल लेंगे हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स हमारी कितनी होंगी। ठीक है, तो तीन मैंने यहाँ पे कार्बोकैटायन लिखे हैं ये, तो अगर एग्जाम में पूछा जाए इनको नंबर दे देते हैं वन, इसको टू, इसको थ्री। तो अगर एग्जाम में पूछा जाए कितनी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स होंगी, तो हमने क्या कैलकुलेट करना है, अल्फा हाइड्रोजन्स। अल्फा हाइड्रोजन कैसे देखो, पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे है, इसके ये अल्फा कार्बन, ये भी अल्फा, ये भी अल्फा, इस पे तीन एच होंगे, तीन यहाँ पे, तीन यहाँ पे और दो यहाँ पे, तो टोटल कितने हो गए इसके पास, एट अल्फा हाइड्रोजन्स। तो number of hyper conjugative structures कितनी होगी, H C S hyper conjugative structures eight, आठ हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स हम इसकी लिख सकते हैं। ठीक है, इसी तरह से अगर हम सेकंड एग्जांपल पे चलें, ये हमारा कार्बोकैटायन है, ये अल्फा कार्बन, ये अल्फा कार्बन, ये अल्फा, इसके ऊपर दो एच, तीन एच यहाँ पे, दो एच यहाँ पे, तो टोटल कितने हो गए हमारे, सेवन अल्फा हाइड्रोजन्स। तो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स भी कितनी हो जाएंगी हमारी, सेवन हो जाएंगी। ठीक है, इसी तरह से अगर हम बात करें इस कार्बोकैटायन की, तो इस ये है हमारा, सॉरी, जो हमारा कार्बन है ये वाला हमारा क्या हो जाएगा, अल्फा कार्बन। ठीक है, एक ही यहाँ पे अल्फा कार्बन है और इसके ऊपर हमारी एक हाइड्रोजन है, तो अल्फा हाइड्रोजन्स एक हो जाएगी और तो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स भी कितनी होंगी, इक्वल टू वन। ठीक है, वन हो जाएंगी। कुछ और एग्जाम्पल हम देखते हैं इसके बाद। सपोज हमारे पास ये दो और कार्बोकैटायंस दिए हुए हैं और हमसे पूछा हुआ है इस केस में हमारी कितनी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स होंगी। ठीक है, दो ये दिए हुए हैं एग्जाम्पल, इसको फोर्थ दे दो और इसको फिफ्थ दे दो। तो ये तो सिंपल लग रहा है, जो फोर्थ वाला है, जो कार्बन कार्बोकैटायन है इसके साथ वाले ये दोनों अल्फा कार्बन्स, इस पे भी दो, इस पे भी दो, तो टोटल टू प्लस टू हमारे पास क्या हो गया, फोर अल्फा हाइड्रोजन्स। तो जो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स हैं वो कितनी हो जाएंगी हमारी, फोर हो जाएंगी। लेकिन जो फिफ्थ केस है इसको ज़रा ध्यान से देखना, ठीक है, इसको मैं थोड़ा हाईलाइट कर रहा हूँ, इस पर ध्यान देना। अब इस केस में क्या है हमारा, देखो अल्फा हाइड्रोजन, ये भी अल्फा हाइड्रोजन, ये सॉरी ये भी अल्फा कार्बन है और ये भी अल्फा कार्बन है। लेकिन कंडीशन क्या थी Hyperconjugation के लिए कि जो अल्फा कार्बन है वो क्या होना चाहिए, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड। लेकिन यहाँ पे जो ये वाला अल्फा कार्बन है इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी टू, ठीक है, एस पी टू। तो that means इसको हम कंसीडर नहीं करेंगे Hyperconjugation के लिए, तो सिर्फ इसको कंसीडर करेंगे। और इसके साथ हमारे कितने हाइड्रोजन्स हैं, तीन हाइड्रोजन्स, तो ये हो गए हमारे थ्री अल्फा हाइड्रोजन्स। तो इस केस में जो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स हैं वो कितनी हो जाएंगी, तीन हो जाएंगी, ठीक है। और इसी के साथ हम कार्बोकैटायंस की स्टेबिलिटी का ऑर्डर भी डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि हमने बोला है जितनी ज़्यादा हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स होंगी उतनी ज़्यादा क्या हो जाएगी, स्टेबिलिटी हो जाएगी। तो अगर हम इस तरह से लिखें कार्बोकैटायंस को, इस तरह से अगर हमारे पास दी हुई है carbocations C H three C C H three C H three positive, ठीक है। ये किस तरह की है देखो, this is primary carbocation, secondary और टर्शरी। हमने इन तीनों में स्टेबिलिटी ऑर्डर देखना है। तो हम क्या कैलकुलेट करेंगे, अल्फा हाइड्रोजन्स या फिर हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स, जिसकी ज़्यादा होगी वो उसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। तो अब हम देखते हैं इसके अंदर जो फर्स्ट है हमारा, इसको ए दे देते हैं, सेकंड बी और थर्ड सी। इसके अंदर देखो अल्फा, ये अल्फा कार्बन है, तीन हाइड्रोजन्स, थ्री अल्फा हाइड्रोजन्स इसके पास हैं, तो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स भी तीन होंगी। सेकंड केस में जो सेकेंडरी कार्बोकैटायन है इसके पास दो अल्फा कार्बन है, दोनों पे तीन तीन हाइड्रोजन, टोटल हो गए सिक्स। तो इसकी जो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स हैं वो क्या हो जाएंगी, सिक्स हो जाएंगी। इसी तरह से इस केस में हमारे क्या हैं, थ्री अल्फा कार्बन्स हैं और हर कार्बन पे तीन हाइड्रोजन अटैच हैं, तो टोटल कितने हो जाएंगे, नाइन हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स। तो इसलिए जो स्टेबिलिटी का ऑर्डर है हमारा क्या होगा, tertiary is more stable than secondary than primary, ठीक है। ये ऑर्डर आएगा कार्बोकैटायंस की स्टेबिलिटी का on the basis of hyperconjugation, ठीक है। Hyperconjugation में स्टेबिलिटी के ही कुछ और एग्जांपल देखते हैं हम कार्बोकैटायन का। अगर हमारे पास इस तरह से कोई कार्बोकैटायन दी हुई है, प्लस प्लस और ये, अगर हमने इसमें बताना है कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा तो हमें देखना पड़ेगा अल्फा हाइड्रोजन्स, ठीक है। ये कार्बोकैटायन है, ये कार्बन है, ये अल्फा कार्बन, ये अल्फा कार्बन, ये, ठीक है। टोटल इसके पास भी दो हाइड्रोजन, यहाँ पे भी दो, यहाँ पे भी दो, तो यहाँ पे कितने हो गए total six alpha hydrogens. Second case में देखो यहाँ पे, यहाँ पे सी एच थ्री है, ये, ये भी सी एच थ्री, तो टोटल कितने हो गए सिक्स अल्फा हाइड्रोजन्स। और अगर इस केस में देखें तो क्या हो रहा है, one two three, C H three C H three और C H three, total nine alpha hydrogens, ठीक है। तो ये तो बात कन्फर्म होगी कि ये इसकी स्टेबिलिटी क्या होगी, सबसे ज़्यादा, ठीक है। अगर हम इसको नंबर दें सी, बी और ए, तो सी सबसे ज़्यादा स्टेबल। अब हम देखते हैं, देखो दोनों में जो ए और बी हैं, इन दोनों में क्या दिक्कत हो गई, दोनों के पास छः छः अल्फा हाइड्रोजन है, तो इनकी स्टेबिलिटी का पता कैसे लगेगा, हमने Hyperconjugation से तो इसमें बता नहीं पाए। तो इसके बाद हमने जो सेकंड इफेक्ट है इस केस में क्या है, देखो मिथाइल ग्रुप है, ये क्या शो करेंगे, plus I inductive effect, plus I effect show करेंगे, और वो क्या करेगा, स्टेबिलिटी को इंक्रीज करेगा, ठीक है। लेकिन इस केस में क्या है, देखो तीन हमारे पास इथाइल ग्रुप्स का क्या होगा, इंडक्टिव इफेक्ट होगा, प्लस आई इफेक्ट, तीन ग्रुप्स की वजह से आ रहा है, तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा। तो इसलिए सी के बाद हमारा स्टेबिलिटी किसकी हो जाएगी, जो हमारा ए है वो ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, ठीक है, और उसके बाद बी हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर जो इथाइल ग्रुप है इसका इंडक्टिव इफेक्ट है और तीन है, ये नंबर भी ज़्यादा है और ग्रुप भी बड़ा है मिथाइल से, ठीक है। तो इसलिए जो हमारा बी है वो उस, उसकी स्टेबिलिटी क्या होगी, सबसे कम होगी, ठीक है। तो ये केस हमने डिस्कस कर लिया है कार्बोकैटायंस के लिए, कार्बोकैटायंस में हमारा क्या हो रहा था, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं जो नेक्स्ट हम देखते हैं वो हम देखते हैं hyperconjugation in free radicals, ठीक है। Hyperconjugation पहले हमने डिस्कस किया है कार्बोकैटायंस के लिए, अब हम डिस्कस करते हैं case hyperconjugation in free radicals, ठीक है। सिमिलर केस है, जैसा हमारा कार्बोकैटायंस में था उसी तरह से हमारा क्या होगा, फ्री रेडिकल्स में होगा, ठीक है। तो हम सिंपल फ्री रेडिकल लिखते हैं, ये वाला इथाइल फ्री रेडिकल। इसके लिए सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं ऑर्बिटल ओवरलैप, ठीक है, या ऑर्बिटल अप्रोच किस तरह से होगी इसके अंदर जो हमारी ओवरलैपिंग है। इसको भी हम कार्बोकैटायन की तरह एक्सपेंड करके ऐसे लिख रहे हैं, ठीक है। तो जो ये H है, ये H है, ये वाला जो हमारा कार्बन है ये sp3 hybridise है और ये हमारा क्या है, sp2 है। तो इसके पास क्या है हमारा जो वेक, जो हमारा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो पी ऑर्बिटल में। तो यहाँ पे जो पी ऑर्बिटल है ये वेकेंट नहीं है, ये क्या है, half filled, half filled P orbital, ठीक है, हाफ फिल्ड पी ऑर्बिटल। याद करो कार्बोकैटायन में क्या था, ये जो हमारा पी ऑर्बिटल था इन केस ऑफ कार्बोकैटायन वो क्या था, वेकेंट था, वेकेंट पी, ठीक है, वेकेंट पी था कार्बोकेटाइन के लिए, लेकिन यहाँ पे क्या है, ये हाफ फील्ड है पी ऑर्बिटल। तो फिर से अगर हम ये सी एच जो हमारे बॉन्ड हैं, जो एस पी थ्री कार्बन है, इसको हम इस तरह से दिखा सकते हैं। एक ही को मैं शो कर रहा हूँ इस तरह से, एस पी थ्री जो ये ऑर्बिटल है और ये जो हमारा हाइड्रोजन का एस है उससे ओवरलैप करेगा, तो इस तरह से बॉन्ड बनेगा, ठीक है। जो ये सिग्मा बॉन्ड बन रहा है ये किस तरह से बन रहा है, एस पी थ्री और एस के ओवरलैप से, ठीक है। ये वाला भी इसी तरह से बनेगा और ये वाला भी, बट शो मैंने अभी एक ही को किया है, ठीक है। उसके बाद जो ये हमारा कार्बन है जिसके ऊपर वन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है ये, ठीक है, तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, कमी है, तो यहाँ पे क्या करेगा ये, जो हमारे ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स हैं इनको क्या करेगा ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो ये जो इंटरेक्शन है इसको हम क्या बोलते हैं, this is called hyperconjugation, hyperconjugation, ठीक है। और यहाँ पे ओवरलैप किसका हो रहा है वो बता दिया तुम्हें, सिग्मा और हाफ फील्ड पी का, हाफ फील्ड पी ऑर्बिटल का ओवरलैप होगा यहाँ पे, ठीक है। जैसे हमारा कार्बोकेटाइन में वेकेंट पी था, लेकिन यहाँ पे क्या आ गया, हाफ फील्ड पी आ गया, ठीक है। तो ये हमारी होगी इसकी ऑर्बिटल डायग्राम या ऑर्बिटल अप्रोच, ठीक है। क्या ओवरलैपिंग हो रही है इसके अंदर, क्या बॉन्डिंग हो रही है, ठीक है, सिग्मा और हाफ फील्ड पी की हो रही है, ठीक है। तो अब हम सिंपल अपना जैसे हम लिखते हैं Hyperconjugation को, सिंपली इसको डिस्कस करते हैं कैसे होगा। बिल्कुल अगर ऑर्बिटल अप्रोच को छोड़ दें, अब देखो इसके अंदर क्या है, कार्बोकेटाइन के अंदर पॉजिटिव चार्ज था यहाँ पे इस कार्बन के ऊपर, तो क्या हो रहा था हमारा, इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज था, तो ये पूरा का पूरा यहाँ से पूरा जो दो इलेक्ट्रॉन्स थे बॉन्ड वो ट्रांसफ़र हो रहा था, ठीक है। लेकिन इस केस में क्या होगा, इस केस में हमारा क्योंकि रेडिकल एक इलेक्ट्रॉन वहाँ पे पहले ही प्रेजेंट है, तो इसके जो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो में से क्या होगा, सिर्फ जो कार्बन का एक है वो यहाँ आ जाएगा, एक इसके पास है, तो ये दोनों मिलके एक नया बॉन्ड बना लेंगे और हाइड्रोजन का इधर चला जाएगा, ठीक है। तो और इस तरह की क्लीवेज को हम क्या बोलते हैं, जब दोनों के पास एक एक इलेक्ट्रॉन चला जाए, होमोलिटिक क्लीवेज, ठीक है। होमोलिटिक क्लीवेज कि जो हमारा कोवलेंट बॉन्ड है वो इस तरह से ब्रेक हुआ है कि जो दोनों एटम्स के पास एक एक इलेक्ट्रॉन चला गया। और ये एरो कौन सी है, अगर हमें याद है, this is called fish hook arrow, fish hook arrow या फिर हाफ एडेड एरो, ये एक इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट को रिप्रेजेंट करती है। तो अब हमारी स्ट्रक्चर कैसे बन जाएगी, डबल हेडेड एरो लगाना है, सी एच, एच के ऊपर एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे ये, यहाँ पे डबल बॉन्ड सी एच टू, ठीक है। इसी तरह से इस, इस वाले से भी लिख सकते हैं हम और इस वाले हाइड्रोजन से भी। तो हमारे पास क्या हो गया, तीन अल्फा हाइड्रोजन थे यहाँ पे, तीन अल्फा हाइड्रोजन्स, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा थ्री हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स, जैसे हमने कार्बोकैटायन के केस में लिखा था। चलो मैं लिख के दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे। अगर हम देखें इसकी बात करें, मैं दोबारा से लिख देता हूँ यहाँ पे। सेकंड हमारा क्या हो जाएगा, देखो अगर ये वाला हाइड्रोजन शो कर रहा है तो कैसे हो जाएगा, एक बारी में एक ही शो करेगा, ये नहीं कि दो दो अपने इलेक्ट्रॉन दे देंगे, ठीक है, ये हो जाएगा। और जो हमारा थर्ड केस होगा, थर्ड केस अगर ये वाला हाइड्रोजन ले लें तो फिर किस तरह से लिख सकेंगे, ये इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। तो हमारी ये क्या बन गई, तीन हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स, या इनको बोलते हैं three no bond resonating structures, ठीक है। याद रखना है number of hyperconjugative structures is always equal to number of alpha hydrogens, ठीक है। ये पहले ही बता चुके हैं तो इसमें गलती नहीं होनी चाहिए। अल्फा हाइड्रोजन्स जितने होंगे उतने ही Hyperconjugation ज़्यादा हो जाएगी। और इसकी वजह से क्या हो रहा था हमारा, जैसे कार्बोकैटायन में तो Hyperconjugation की वजह से हमारी जो स्टेबिलिटी है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है, स्टेबिलिटी इंक्रीजेस। तो जितनी ज़्यादा हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी। दोबारा से लिख रहा हूँ, stability is proportional to number of hyperconjugative structures, और ये किसके बराबर होगा, नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन्स। बस अल्फा हाइड्रोजन्स अगर हमें पता चल जाए तो हमें क्या पता चल जाएगा, स्टेबिलिटी का, ठीक है। तो सेम है ये कार्बोकैटायन में, तो मैं टाइम नहीं वेस्ट करूंगा क्योंकि जैसे हमने कार्बोकैटायंस में लिखा था बस पॉजिटिव चार्ज की जगह हमने क्या लेना है वहाँ पे, एक इलेक्ट्रॉन लेना है, बाकी सेम रहेगा सब कुछ, ठीक है। तो जितनी जैसे वहाँ पे Hyperconjugation शो करी थी उसी तरह से इसमें, ठीक है। एक एग्जाम्पल चलो मैं फिर भी ले लेता हूँ बिल्कुल छोटा सा। सपोज हमारे पास ये दो रेडिकल दिए हुए हैं और उसने पूछा है कि इसकी कितनी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स होंगी, तो हमने क्या देखना है, देखो वहाँ पे सिर्फ पॉजिटिव चार्ज था, यहाँ पे रेडिकल है, तो इसके साथ ये वाला कार्बन है और ये वाला कार्बन, तो इस पे देखो कितने हमारे अल्फा हाइड्रोजन है, दो इसके पास और एक इसके पास, टोटल कितने हो गए, थ्री अल्फा हाइड्रोजन्स। तो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स कितनी हो गई, थ्री हो गई, ठीक है। इसी तरह से जो सेकंड है हमारा, सेकंड केस में हम देखते हैं ये हमारा फ्री रेडिकल है, इस पे ऊपर एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, एक कार्बन ये, ये वाला अल्फा, ये भी अल्फा और ये भी अल्फा, ठीक है, तीन अल्फा कार्बन और टोटल जो इलेक् हाइड्रोजन्स हैं कितने हो गए, सी एच थ्री है, ये सी एच टू है, ये भी क्या है, सी एच टू। तो टोटल हमारे अल्फा हाइड्रोजन्स कितने हो गए, सेवन अल्फा हाइड्रोजन्स, ठीक है। तो इसकी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स हैं वो कितनी आएंगी हमारी, सेवन आ जाएंगी इस केस में, ठीक है। तो जितने ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन्स उतनी ज़्यादा क्या हो जाएगी हमारी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स और उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी। अब हम थर्ड जो हमारा इम्पोर्टेंट केस है उसको डिस्कस करते हैं। हमारे पास क्या बच गया अब, एल्कीन्स, ठीक है, Hyperconjugation इन एल्कीन्स हमने डिस्कस कर लिया है किस किस के बारे में, कार्बोकैटायंस के बारे में और फ्री रेडिकल्स के बारे में। अब हम केस देखते हैं अपना एल्कीन्स का, ठीक है। इसके लिए एक सिंपल हम एल्कीन ले रहे हैं, ये वाले, ठीक है, क्योंकि हमें क्या पता है, क्या रिक्वायरमेंट क्या है कि अल्फ़ा कार्बन होना चाहिए और उसके ऊपर अल्फ़ा हाइड्रोजन, तो इसीलिए हमने ये केस लिया है। इसमें अल्फ़ा कार्बन भी है और अल्फ़ा हाइड्रोजन भी है, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं, हम ऑर्बिटल अप्रोच से स्टार्ट करते हैं। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, देखो सी एच, एक बॉन्ड मैं ऐसे दिखा रहा हूँ, ठीक है, एक बॉन्ड दिखा रहा हूँ, तीनों दिखा सकते हो बट सिंपल हमने अभी केस लेना है तो हम इसलिए एक दिखा रहे हैं, ठीक है। ये कौन सा ओवरलैप बन गया, जो सिग्मा बॉन्ड है, क्योंकि ये कार्बन क्या है हमारा, this is S P three hybridize, ठीक है, ये हमारा एस पी थ्री है, तो इसीलिए जो यहाँ पे बॉन्ड बन रहा है हाइड्रोजन का कौन सा करेगा, एस ओवरलैप करेगा, एस ऑर्बिटल। तो ये जो सिग्मा बॉन्ड बन रहा है वो बन, बन रहा है because of S P three and S overlap से, ठीक है। तो इस केस में हमारा देखो क्या होगा, यहाँ पे क्या है हमारा जो ये है जो पाई बॉन्ड बना हुआ है, ठीक है, तो इसके पास जो पी ऑर्बिटल है वो वेकेंट नहीं है, वो फील्ड पी ऑर्बिटल है, ठीक है। ये जो पाई ऑर्बिटल है वो क्या है, फील्ड है, तो फील्ड से तो बॉन्डिंग होगी नहीं, ठीक है। तो बॉन्डिंग किससे होगी, पाई स्टार से, याद रखना है ये इंपॉर्टेंट है बहुत। इस केस में जो हमारी बॉन्डिंग होगी वो किसमें होगी, पाई स्टार एंटी बॉन्डिंग, ठीक है। बॉन्डिंग नहीं होगा वो, एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल होगा, पाई स्टार एंटी बॉन्डिंग, और उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, ठीक है। पाई, क्योंकि इसके अंदर पाई जो बॉन्डिंग ऑर्बिटल है वो फील्ड है हमारा, और जो pi star anti bonding orbital है वो क्या है, एम्प्टी है। तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो ये जो इंटरेक्शन है इसको हम क्या बोल देंगे, Hyperconjugation. लेकिन अब स्टूडेंट्स एक चीज़ समझ रहे हों, एक क्वेश्चन उनके दिमाग में आ रहा होगा कि एंटी बॉन्डिंग है तो ये स्टेबल कैसे होगा। देखो यहाँ पे ओवरलैप हो रहा है सिग्मा और पाई स्टार का, ठीक है। सिग्मा दो ऑर्बिटल्स ओवरलैप कर रहे हैं तो दो नए एनर्जी लेवल बनेंगे, एक की एनर्जी ज़्यादा होगी, हायर लेवल बनेगा, हाई एनर्जी, और दूसरे की क्या होगी, लोअर। और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है तो वो लोअर में रहेंगे, ठीक है। ये एम ओ टी अगर आप पढ़ोगे ध्यान से, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, वहाँ से आपको पता चल जाएगा, ठीक है। हम इसको डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, बस आपको याद रखना है कि जो इसके अंदर एल्कीन्स के अंदर जो हमारा ओवरलैप हो रहा है वो किसका हो रहा है, सिग्मा और पाई स्टार। पाई स्टार क्या है, एंटी बॉन्डिंग, ठीक है, याद रखना है। ये तीनों केस करवा दिए। कार्बोकैटायन में क्या हो रहा था, सिग्मा और वेकेंट पी के बीच में बॉन्डिंग हो रही थी, वेकेंट पी। और जब फ्री रेडिकल की बात आई थी तो सिग्मा और हाफ फील्ड पी के बीच में बॉन्डिंग हो रही थी, ठीक है, साथ ही साथ बता दिया मैंने वो भी आपको। और एल्कीन्स के केस में जो बॉन्डिंग हो रही है वो किसके बीच में हो रही है, सिग्मा और पाई स्टार के बीच में, या ओवरलैप हो रहा है जो सिग्मा और पाई स्टार के बीच में। अगर हम बॉन्डिंग ये ऑर्बिटल अप्रोच को छोड़ दें, सिंपल देखें तो कैसे होगा, देखो इसमें Hyperconjugation हम सिंपल कैसे दिखा शो कर सकते हैं, इस तरह से C H double bond C H two. तो जो ये, ये अपने इलेक्ट्रॉन सी एच बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स यहाँ आ जाएंगे, ये इलेक्ट्रॉन्स चले जाएंगे इस कार्बन पे, ठीक है। बीच में ये डबल हेडेड एरो आ गया, तो एच यहाँ पे एच से चले गए, H positive, double bond C H, और ये क्या हो जाएगा सी एच टू नेगेटिव, इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। और देखो ये क्या बन गया हमारा, यहाँ कार्बन हाइड्रोजन के बीच में कोई बॉन्ड नहीं है, तो इसको बोलते हैं नो बॉन्ड रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर या हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर, ठीक है। और फिर से ये वाला हाइड्रोजन भी शो कर सकता है, उस केस में क्या कैसे हो जाएगी स्ट्रक्चर, देखो सी एच एच, यहाँ पे एच पॉजिटिव, और इसको कैसे लिखते हैं double bond C H C H two negative, ठीक है। और थर्ड पॉसिबिलिटी क्या है, अगर ये हाइड्रोजन अपना यहाँ पे इलेक्ट्रॉन दे दे, ठीक है, तो किस तरह से हो जाएगा, सी एच सी एच, ये एच पॉजिटिव हो गया, double bond C H C H two negative, ठीक है। तो ये क्या बन गया हमारा हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स। और ये किसके बराबर होती हैं, बार बार से बोल रहे हैं, number of hyperconjugative structures is always equal to number of alpha hydrogens. Alpha hydrogens का इंपॉर्टेंट रोल है, याद रखना है, ठीक है। Number of hyperconjugative structures number of alpha hydrogens के बराबर, ठीक है। एल्कीन्स के कुछ हम एग्जाम्पल देख लेते हैं, उनमें हम कैसे कैलकुलेट करेंगे अल्फा हाइड्रोजन्स। पहला सिंपल बिल्कुल फर्स्ट केस, फर्स्ट एग्जाम्पल, उसके बाद हम लेते हैं ये सेकंड एग्जाम्पल, दो और तीन, तीन एग्जाम्पल हम डिस्कस करेंगे और इनके अंदर हम देखेंगे कितने अल्फा हाइड्रोजन हैं, वन टू और थ्री। फर्स्ट केस हम देखते हैं, ये हमारा एल्कीन हो गया, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप, इसके साथ ये जुड़ा है सी एच थ्री, तो अल्फा कार्बन पे तीन हाइड्रोजन्स हैं, तो that means तीन अल्फा हाइड्रोजन्स है इस केस में। इसी तरह से ये हमारा एल्कीन हो गया है, ये सी एच थ्री और ये भी सी एच थ्री, ये दोनों क्या हो गए, अल्फा कार्बन एडजेसेंट हैं, तो three three six alpha hydrogens, छः अल्फा हाइड्रोजन्स हो गए इसके, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा जो थर्ड केस है, इसमें देखो ये है हमारा एल्कीन, ये C H three alpha carbon, ये भी अल्फ़ा कार्बन, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है और ये भी अल्फ़ा कार्बन, यहाँ पे भी दो, तो टोटल कितने हो गए, two plus two plus three, seven alpha hydrogen, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या निकाल सकते हैं, अल्फ़ा हाइड्रोजन्स। और स्टेबिलिटी की भी बात कर लेते हैं, तो स्टेबिलिटी किस पे डिपेंड करती है, नंबर ऑफ हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स। जितने ज़्यादा हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स उतनी ज़्यादा क्या हो जाएगी हमारी स्टेबिलिटी हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें हम एक ही एग्जांपल डिस्कस करेंगे, उसमें सभी टाइप्स क्लियर हो जाएंगे। सपोज हमारे पास क्वेश्चन आता है कि इनका स्टेबिलिटी ऑर्डर बताओ, सात एल्कीन्स हमें दी हुई हैं, सेवन एल्कीन्स, ठीक है। अभी मैं लिख देता हूँ पहले कौन कौन सी हैं। फर्स्ट जो सिंपल है हमारी, उस पर क्या है देखो, हाइड्रोजन हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन जो, लेकिन सेकंड जो एल्कीन है उस पर एक मिथाइल ग्रुप है। थर्ड जो एल्कीन है हमारी उसके ऊपर दो मिथाइल ग्रुप हैं, एच एच थर्ड। फोर्थ जो एल्कीन है उस पर भी दो मिथाइल ग्रुप हैं, C H three C H three H H. Fifth पे भी दो मिथाइल ग्रुप हैं, C H three C H three H H, ठीक है। और जो हमारी सिक्स्थ है उस पर थ्री सी एच थ्री ग्रुप्स हैं, C H three C H three H. और लास्ट में जो एल्कीन दी हुई है सेवन्थ, उस पर चार सी एच थ्री ग्रुप्स हैं। तो इनका हमने अगर ये समझ आ गया तो सारे केस हमें इसमें कवर हो जाएंगे एल्कीन्स की स्टेबिलिटी के। तो सबसे पहले हमने क्या देखना है, नंबर ऑफ अल्फ़ा हाइड्रोजन्स, ठीक है। अल्फ़ा हाइड्रोजन्स हमने देखने हैं कितने हैं, जितने ज़्यादा अल्फ़ा हाइड्रोजन्स उतनी ज़्यादा हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स और उतनी ज़्यादा क्या हो जाएगी, स्टेबिलिटी हो जाएगी। तो फर्स्ट केस देखते हैं, अगर हम इनको नंबरिंग दे दें A B C D E F और जी, ठीक है। जो फर्स्ट है इसमें कोई भी no alpha hydrogen, that means ये सबसे कम स्टेबल होगा, ठीक है, लेस स्टेबल होगा। तो ए को सबसे बाद में लिख देंगे हम, या इस तरह से it is less stable than B. B क्यों होगा लेस स्टेबल बी से, क्योंकि बी के पास एक अल्फा कार्बन है जिसके ऊपर क्या है, थ्री अल्फा हाइड्रोजन्स हैं, ठीक है, तीन अल्फा हाइड्रोजन। पहले हम अल्फा हाइड्रोजन्स कैलकुलेट कर लेते हैं सबके। सी के ऊपर कितने हैं देखो, दो अल्फा कार्बन है तो सिक्स अल्फा हाइड्रोजन्स, ठीक है। इसी तरह से डी में भी सिक्स अल्फा हाइड्रोजन्स, ई में भी क्या है देखो, सिक्स अल्फा हाइड्रोजन्स, और एफ में अगर ध्यान दो तो नाइन अल्फा हाइड्रोजन्स, और जो जी है इसके अंदर क्या है, ट्वेल्व अल्फा हाइड्रोजन्स, ठीक है। तो अगर हम ध्यान दें, ए कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, सबसे कम स्टेबल होगा। बी, उसके बाद बी की स्टेबिलिटी, इसके बाद तीन अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हैं। लेकिन उसके बाद हमने ये देखना है बी, डी और ई, बी, डी और ई, इनको मैं अलग से देखो, इनको मैंने सर्कल कर दिया है। इनके पास, तीनों के पास क्या है, छः छः अल्फा हाइड्रोजन है। इनकी स्टेबिलिटी कौन ज़्यादा स्टेबल होगा ये अभी बताएंगे, लेकिन एक बात पक्की है, इनकी स्टेबिलिटी कम होगी किससे, जिसके पास नाइन अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है। That means nine alpha hydrogens वाला ज़्यादा स्टेबल, और सबसे ज़्यादा स्टेबल जिसके पास बारह अल्फा हाइड्रोजन है। तो अब हमने डिस्कस करना है कि जो ये तीन एल्कीन्स हैं इनकी स्टेबिलिटी हम कैसे बताएंगे, ठीक है। इन तीनों को मैं अलग से लिख लेता हूँ, ध्यान से देखो। जो सी स्ट्रक्चर है हमारी, सी स्ट्रक्चर में क्या है, C H three, C H three, H और एच, इस तरह से था, ठीक है। डी में क्या था देखो, C H three, C H three, H और एच, और जो हमारी ई स्ट्रक्चर है उसके अंदर क्या था, जो दोनों मिथाइल हैं वो एक ही कार्बन पे प्रेजेंट है, इस तरह से, ठीक है। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, ये देखो सी में क्या था, इस तरह से प्रेजेंट है, C H three, C H three. D में देखो सी एच थ्री एक दूसरी तरफ है अपोजिट सी एच थ्री, ठीक है। और जो ई स्ट्रक्चर है उसमें एक ही कार्बन पे। तो ये जो स्ट्रक्चर है हम सबको पता होगा ये कौन सी है, सिस आइसोमर है, ठीक है। और ये वाला कौन सा है, ट्रांस, ठीक है। इसको ही बोलते हैं, चलो इसको हम बाद में देखेंगे क्या है, सिस और ट्रांस। अब इसकी स्टेबिलिटी इन दोनों की हम बता सकते हैं, सिस और ट्रांस में कौन सा स्टेबल होगा, क्योंकि यहाँ पे दो मिथाइल ग्रुप पास पास हैं तो इनमें रिपल्शंस ज़्यादा होंगी, रिपल्शंस ज़्यादा होने की वजह से क्या हो जाएगा, एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी, तो ये क्या हो जाएगी, स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी, लेस स्टेबल, स्टेबिलिटी डिक्रीजेज। तो ये जो सिस है it is less stable than trans, trans ज़्यादा स्टेबल होगा। अब रही बात स्ट्रक्चर ई की, ई को हमने देखना है कि ये ट्रांस से ज़्यादा स्टेबल है, अगर ये ज़्यादा स्टेबल हुआ ट्रांस से तो सिस से तो होगा ही होगा, क्योंकि ट्रांस उससे ज़्यादा स्टेबल है। तो इसका आंसर हमें किससे मिलेगा, हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर से। अब हम इन दोनों की हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स बनाते हैं। पहले हम बनाते हैं ट्रांस की, ठीक है। ट्रांस वाले की अगर हम हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स बनाएं, ट्रांस वाले को हमने इस तरह से लिख दिया H H C H three, ठीक है। तो अब कोई भी एक हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर हम बना के देख ले रहे हैं। सपोज हम ये हाइड्रोजन ले लेते हैं, अभी इसको मैं रोक करता हूँ, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, देखो एच, एच और एच। अगर ये यहाँ पे चले जाएंगे तो ये कहाँ चले जाएंगे, यहाँ चले जाएंगे इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो इसकी हाइपर, क्योंकि इसके अंदर ये भी अल्फा कार्बन है और ये भी, हमने सिर्फ एक स्ट्रक्चर लिख दी है क्योंकि उसी से हमारा एक्सप्लेन हो जाएगा स्टेबिलिटी का। तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, ये एच, यहाँ पे क्या आ गया, double bond C H, single bond C H negative, और ये क्या आ गया हमारा सी एच थ्री, ठीक है। एक ही हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर। और दूसरा हम लिखते हैं अपना जो हमारा ई स्ट्रक्चर है, ई में क्या है देखो, सी एच थ्री यहाँ पे लगा हुआ है, एक सी एच थ्री यहाँ पे, और यहाँ पे क्या है हमारा सी एच टू। तो इस वाले सी एच थ्री को हम कैसे लिख रहे हैं, इसको हम एक्सपेंड करके लिख देते हैं ऐसे एच, एच और एच, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये भी अल्फ़ा कार्बन है, ये भी अल्फ़ा, बट हम इससे देखते हैं ये अपने इलेक्ट्रॉन यहाँ देगा और इसके यहाँ चले जाएंगे, ठीक है। तो ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इस हाइपर कंजू, सॉरी हाँ रेजोनेटिंग नहीं, हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर क्या हो जाएगी, सी एच टू, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड, ये सी एच थ्री, यहाँ पे क्या आ गया double bond C H two, और यहाँ क्या हो जाएगा हमारा, या ऊपर दिखा सकते हैं, ऊपर से लिया एच पॉजिटिव, ठीक है। तो जो हमारा ई था, ई स्ट्रक्चर था, उसके लिए हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर ये वाली आ गई, और जो हमारा डी था उसके लिए हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर ये आ गई, ठीक है। तो अब इन दोनों स्ट्रक्चर्स को अगर हम कंपेयर करें तो इसमें क्या है देखो, इस स्ट्रक्चर में डी में अगर हम ध्यान से देखें, जो प्लस आई इफेक्ट है मिथाइल ग्रुप का, क्योंकि ये डायरेक्टली किस पे जा रहा है देखो, नेगेटिव चार्ज के ऊपर, ठीक है। ये इसको क्या कर रहा है, इंटेंसिफाई, और ज़्यादा बढ़ा रहा है नेगेटिव चार्ज को, that means इसकी स्टेबिलिटी को क्या कर देगा, ये डिक्रीज कर देगा। लेकिन यहाँ पे जो मिथाइल ग्रुप है ये नेगेटिव चार्ज से दूर है, तो इसलिए जो ये हमारा ई हो जाएगा वो क्या होगा, E is more stable than D, ठीक है। और डी क्या था हमारा, ट्रांस वाला, तो that means जो स्टेबिलिटी ऑर्डर है वो क्या हो गया, E more stable than D more stable than C, ठीक है। ट्रांस वाला सिस से ज़्यादा स्टेबल था, लेकिन जब एडजेसेंट दोनों हमारे जो अल्फ़ा हाइड्रोजन अल्फ़ा कार्बन अगर एक ही उस पर प्रेजेंट हो गए और उनके ऊपर अल्फ़ा हाइड्रोजन्स हैं तो हमारा क्या हो जाएगा, वो ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए जो कंप्लीट करते हैं अब इसको, स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या हो जाएगा, B is less stable than D, C which is less stable than D and which is less stable than E, ठीक है। तो ये हमने डिस्कस कर लिया एल्कीन्स में किस तरह से होगा, ठीक है, Hyperconjugation. नेक्स्ट हम देखते हैं टाइप्स ऑफ Hyperconjugation.
टाइप्स हमारे पास तीन तरह की होती हैं Hyperconjugation. जो फर्स्ट है हमारी उसको हम बोलते हैं आइसोवेलेंट। आइसोवेलेंट में क्या होता है, जो हमारी जितनी भी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स हैं, all hyperconjugative structures have same number of bonds, same number of bonds. इसका क्या मतलब है, जो नंबर ऑफ बॉन्ड्स होंगे एटम्स के बीच में वो सब में क्या होंगे, बराबर होंगे। इसके एग्जांपल्स हैं, जैसे अभी मैं आपको दिखाऊंगा कार्बोकैटायंस और फ्री रेडिकल्स। ठीक है, जितनी भी हम उसमें स्ट्रक्चर्स लिखते हैं हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स, उनमें नंबर ऑफ बॉन्ड्स हमारे क्या रहते हैं, सेम रहते हैं। जैसे अगर हम सिंपल एक इथाइल कार्बोकैटायन ले लें, ठीक है, इसकी अगर हम हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर लिखें तो कैसे हो जाएगा, देखो सी एच एच पॉजिटिव, यहाँ पे एक H double bond C H two. तो इसके अंदर नंबर ऑफ बॉन्ड्स अगर हम देखें स्ट्रक्चर, इसको हम दे देते हैं ए और बी। इसी तरह से अगली लिखेंगे सी डी, वो सेम इसी तरह से आएंगी। तो नंबर ऑफ बॉन्ड्स काउंट करो, सी कार्बन एक दो तीन, ये तीन हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बना रहा है, एक कार्बन कार्बन, चार बॉन्ड ये, और ये वाला कार्बन भी दो हाइड्रोजन से अटैच है, तो इसके अंदर छः बॉन्ड्स हैं। ठीक है, सिक्स बॉन्ड्स। तो अब हम देखते हैं स्ट्रक्चर बी में कितने बॉन्ड हैं। देखो ये जो कार्बन है सी एच टू वाला दो हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है, दो बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, दो बॉन्ड ये हो गए, एक कार्बन, एक कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड ये और एक ये, टोटल हो गए हमारे सिक्स बॉन्ड्स। इसी तरह से अगर हम और स्ट्रक्चर्स लिखें तो उनमें भी क्या हो जाएगा, सिक्स बॉन्ड्स आ जाएंगे। That means जितनी भी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स हैं उनमें क्या है, सेम नंबर ऑफ बॉन्ड्स हैं। तो इस तरह की जो Hyperconjugation होगी उसको हम बोलेंगे आइसोवेलेंट। सेम हमारा जैसे कार्बोकैटायंस में हमने लिखा है उसी तरह से हमारा किस में होगा, फ्री रेडिकल्स में। ठीक है, फ्री रेडिकल्स में देखते हैं सिम, सिमिलर होगा, बस जो पॉजिटिव चार्ज है उसकी जगह क्या आ जाएगा हमारा, एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। ठीक है, इस तरह से उसको हम दिखा सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो इसमें देखो जो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर है वो कैसे बनेगी, एच पे एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे डबल बॉन्ड सी एच टू। तो नंबर ऑफ बॉन्ड्स इसमें देखो कितना है, वन वन टू थ्री फोर और टू, ये सिक्स बॉन्ड्स। इसमें भी क्या है, वन टू, ठीक है, इसको काउंट करते हैं, देखो वन ये टू थ्री फोर फाइव सिक्स, दो हाइड्रोजन, तो सिक्स बॉन्ड। That means जितनी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स हैं उतने हमारे पास क्या हो गए, सेम नंबर ऑफ बॉन्ड, सबके अंदर जो बॉन्ड्स हैं हमारे क्या हैं, सेम। तो इसको हम बोलते हैं आइसोवेलेंट Hyperconjugation. सेकंड जो हमारे पास टाइप होती है उसको हम बोलते हैं सैक्रिफिशियल Hyperconjugation. Sacrificial hyperconjugation में क्या होता है, इसमें हम बोलते हैं at least one hyperconjugative structure has less number of bonds. ठीक है, एक स्ट्रक्चर ऐसी होगी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर जिसके पास कम से कम एक बॉन्ड, एक या ज़्यादा बॉन्ड्स कम होंगे। ठीक है, और ये केस होता है हमारा एल्कीन्स के अंदर, एल्कीन्स के अंदर। ठीक है, अभी हम शो करते हैं उसको कैसे। हम सिंपल एल्कीन लेंगे, ठीक है, उसमें हम Hyperconjugation एक स्ट्रक्चर लिख के देखेंगे और उससे हमारा क्लियर हो जाएगा। C H double bond C H two. तो कैसे होगी Hyperconjugation? ये वाले इलेक्ट्रॉन्स जो सी एच बॉन्ड है हमारा, ये इसके इलेक्ट्रॉन्स इधर और ये इधर। ठीक है, क्या हो जाएगा देखो, सी एच एच पॉजिटिव है यहाँ पे, यहाँ पे H double bond C H C H two negative. तो अगर हम इसके अंदर बॉन्ड्स कैलकुलेट करें, इसके अंदर बॉन्ड्स कितने हैं देखो, ये कार्बन तीन हाइड्रोजन से, ये तीन बॉन्ड, चार बॉन्ड, ये कार्बन इस हाइड्रोजन से पाँच, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड सात, दो हाइड्रोजन, नाइन बॉन्ड्स हैं इसके अंदर। ठीक है, नाइन बॉन्ड्स। अब हम देखते हैं स्ट्रक्चर में कितने हैं। इसके अंदर देखो वन टू दो हो गए, ये तीन चार, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, एक ये पाँच छः सात आठ, इसके अंदर कितने हैं, देर आर एट बॉन्ड्स। तो अब इसमें क्या है, सेम नहीं हुए, एक कम हो गया। तो हमारी कंडीशन क्या थी, जो सैक्रिफिशियल Hyperconjugation है, एक हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर ऐसी होनी चाहिए कम से कम एक, एक या ज़्यादा। इसमें अगर हम तीनों ड्रा करेंगे, मैं ड्रा नहीं कर रहा, लेकिन अगर हम यहाँ से ये तीनों इस तरह से दिखाएं तो सबके अंदर क्या क्या आएंगे, एट एट बॉन्ड्स आएंगे। ठीक है, जो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स हमारी हम अगर बनाएंगे तो सभी में एट बॉन्ड्स आएंगे। तो इसलिए इस टाइप की जो, जो ये Hyperconjugation है इसको हम क्या बोलते हैं, सैक्रिफिशियल Hyperconjugation. और जो हमारी थर्ड टाइप है, थर्ड है हमारी, उसको हम बोलते हैं नेगेटिव Hyperconjugation. ठीक है, नेगेटिव Hyperconjugation ये सिर्फ एक स्पेशल केस है। किस तरह के मॉलिक्यूल शो करेंगे अगर हमारे पास कोई ऐसी स्पीशीज आ जाए। ठीक है, एक्स क्या है यहाँ पे, halogens, X, X is equal to halogens. तो हैलोजेंस क्या करेंगे, जो ये अगर यहाँ पे देखो मैंने क्या लिया है, कार्बन आयन। ठीक है, कार्बन आयन, कार्बोकैटायन नहीं, कार्बन आयन। तो जो इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचेंगे तो हो सकता है ये इस तरह से क्या हो जाए, रिमूव हो जाए। ठीक है, तो ये हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर इसकी इस तरह से हो जाएगी।
एक्स नेगेटिव, यहाँ पे क्या आ गया double bond C H two और एक्स, ठीक है। तो ये जो हमारी है इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं माइनस एच से, और ये होती है हमारी negative hyperconjugation. Special case है ये, सिर्फ किसके अंदर होगा, ऐसे मॉलिक्यूल्स जिसमें कार्बन आयन होगी और जो एडजेसेंट कार्बन है उसके ऊपर क्या होंगे, हमारे हैलोजन्स अटैच होंगे, ठीक है। ये शो करेगा हमारा नेगेटिव Hyperconjugation. इसके बाद हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट है एप्लीकेशंस ऑफ Hyperconjugation, ठीक है। लास्ट आर्टिकल रह गया कंजू Hyperconjugation में, एप्लीकेशंस। एप्लीकेशंस में पहली आती है, ये हम डिस्कस कर ही चुके हैं, दोबारा से देख लेंगे। हम स्टेबिलिटी को कंपेयर कर सकते हैं, comparison of stability of carbocations. Carbocations की स्टेबिलिटी को कंपेयर कर सकते हैं, हमने देख लिए हैं पहले वीडियो में एग्जांपल्स। फ्री रेडिकल्स को भी हमने कंपेयर कर चुके हैं और एल्कीन्स को भी, ठीक है। तो हम सभी की स्टेबिलिटी बता सकते हैं। स्टेबिलिटी हमने कैसे बताया था, more the number of, more the number of hyperconjugative structures more is the stability, more is the stability, ठीक है। जितनी ज़्यादा हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर्स, या वहाँ पे बोल रहा था जितने ज़्यादा अल्फा हैलोजन्स अल्फा हाइड्रोजन्स, उतनी ज़्यादा हमारी क्या हो जाएगी, स्टेबिलिटी हो जाएगी, ठीक है, उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी, ठीक है। तो इसको हम डिस्कस नहीं कर रहे, ये हम कर चुके हैं पहले। और जो सेकंड एप्लीकेशन है हमारी वो क्या है हमारी, कंपैरिजन ऑफ बॉन्ड लेंथ या to compare bond length. Bond length को भी हम कंपेयर कर सकते हैं। सेकंड जो एप्लीकेशन है टू कंपेयर बॉन्ड लेंथ, इसके लिए हम एल्कीन्स का केस लेंगे। जनरली एल्कीन्स में ही होता है ये फैक्टर। इस तरह से अगर हम सिंपल जो हमारा हम एग्जांपल लेते हैं, ये अगर हम ये एग्जांपल ले लें, ठीक है, इसमें अगर हम इधर से नंबरिंग कर दें कार्बन्स की, ठीक है, जो हमारा एल्कीन वाला है इसको वन दे दें, टू दे दें और थ्री, ठीक है। अगर हम इस स्ट्रक्चर में देखें, इसमें लग रहा है हमें जो हमारा सी थ्री और सी टू के बीच में बॉन्ड है, सेकंड और थर्ड कार्बन के बीच में, ठीक है, ये हमें लग रहा है it appears as a single bond, single bond हमें लग रहा है, सिंगल बॉन्ड, ठीक है। हम एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं, इसकी बॉन्ड लेंथ क्या होगी, सिंगल बॉन्ड वाली होगी, ठीक है, एक्सपेक्टेड है ये। इसी तरह से जो सेकंड है सी वन और सी टू के बीच में वो क्या है हमारा, देखने से वो क्या लग रहा है, double bond, double bond expected है ये भी, ठीक है। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो इसकी बॉन्ड लेंथ होगी वो डबल बॉन्ड जितनी, लेकिन जब Hyperconjugation होगी तो उससे क्या हो जाएगा, देखो अगर ये Hyperconjugation ऐसे हो जाती है तो उससे क्या हो जाएगा हमारा, अगर हम इसके स्ट्रक्चर को लिख दें यहाँ पे देखो क्या हो गया, चेंज क्या हो गया, सी एच टू नेगेटिव, और इन कार्बन्स की नंबरिंग वन टू और थ्री। अब सी टू और सी थ्री के बीच में डबल बॉन्ड आ गया हमारा, डबल बॉन्ड, ठीक है, पहले सिंगल बॉन्ड था। और सी वन और सी टू के बीच में क्या आ गया हमारा, सिंगल बॉन्ड, पहले डबल बॉन्ड था, एक्सपेक्ट हम ये कर रहे थे। तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा, Hyperconjugation की वजह से जो सी थ्री और सी टू में बॉन्ड है उसकी जो बॉन्ड लेंथ है हमारी वो क्या होएगी, शॉर्टर देन एक्सपेक्टेड, ठीक है। हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो सिंगल बॉन्ड की होगी, बट वो डबल बॉन्ड है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में, ठीक है, जो हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर है उसमें डबल बॉन्ड आ गया, तो इन बिटवीन होगी सिंगल और डबल बॉन्ड, ठीक है, सिंगल बॉन्ड से छोटी हो जाएगी, ठीक है। इसी तरह से जो सी वन और सी टू है हमारे, उसमें क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड था लेकिन अब सिंगल, तो इसमें क्या हो जाएगा, बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी इसकी, ग्रेटर देन एक्सपेक्टेड, जो हमने एक्सपेक्ट किया था उससे ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। और आपको बॉन्ड लेंथ का मुझे लगता है ऑर्डर पता ही होगा सबको, जो सी सी बॉन्ड लेंथ है सिंगल बॉन्ड वो ग्रेटर होती है, ज़्यादा होती है डबल बॉन्ड से, और वो ट्रिपल बॉन्ड से भी ज़्यादा, डबल वाली ट्रिपल से ज़्यादा, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने जितने भी हमारे Hyperconjugation से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स थी, क्वेरीज थी, सबको हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया, ठीक है। और Hyperconjugation के नाम बता दिए थे, इसको बोलते हैं no bond resonance, no bond resonance भी बोला था इसको। और क्या बोला था, जो साइंटिस्ट थे जिन्होंने प्रपोज किया था उनका नाम था Baker-Nathan Effect, ठीक है, बेकर नाथन, तो इसलिए उसको हमने बोल दिया Baker-Nathan Effect. और एक और नाम बोला था इसका Anchimeric Effect. तो ये नाम है सारे Hyperconjugation के, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching the video.